मेरा नाम है दिल्फ सिंग और हमरे साथ में है कैश फॉंडेशन के फाउंडर स्री भरत सिसॉरिया जी तो मैं आपसे जनना चाहता हूं मनम है इसको क्यों चालो किया कैच फाउंडेशन जो है वो अगर आप देखें इसका फुल फॉर्म है क्रियेटिंग अवेर्नेस टू चेंज हैबिट जो उसका सौट में हम उसको बोलते हैं कैच फाउंडेशन और यह संस्थाद हमने जब सुरू की दी तो नरेंद्र मोदी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर है उनके स्वच भारत मिसन के साथ हम जुड़ेते हैं और उस मिसन के साथ जुड़कर हमने मेरा स्वच मोटेदा करके एक भ्यान हमने एक मुवमेंट हमने चलाई दी जब यह मुवमेंट चलाया तो उस मुवमेंट के अंदर एक दो सोसाइटी तीन चार सोसाइटी जुड़ी और उसके बाद जैसे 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 यह मुवमेंट आगे बढ़ा तो लोग इसके साथ बहुत जुड़ते गए तो हमने यह सूचा नहीं था कि हम इसको एक NGO को convert करेंगे लेकिन क्योंकि movement में बहुत सारे लोग जुड़े तब हमको जुरूत महसुस हुई कि एक संस्था का इसको रूप दिया जाए तब इसका 2015-16 जुलाई को हमने catch foundation एक संस्था को register किया में आप क्या क्या काम करते हैं कैच foundation जो है वह मुख्य तीन मुद्द के उपर काम करता है हमारा सबसे पहला मुद्द है वह है वेस्ट सेग्रीगेशन हम घर का जो कूड़ा है उसको mix करते हैं और वह मिक्स कूड़ा जो है बाहर लैंफिल पे जाता है जो हमारे लिए बहुत ह प्लास्टिक जो है वह हमने लैंफिल में जाने से रोका है और हमारा दूसरा जो मुद्द है वह से नो टू सिंगल यूज प्लास्टिक से नो टू सिंगल यूज प्लास्टिक के लिए हमने एक हमारी स्मार्ट बैग बनाई वह स्मार्ट बैग के अंदर हमने पांच हमने उसके अंदर पॉकेट दे दिये और महिलाओं को हमने यह बैग जो है पांच किलो प्लास्टिक हमको दो हम आपको यह बैग फ्री देंगे प्लास्टिक घर से लेगा ना कर सके इसलिए उनको बैग दे तो इस तरीके का यह एक इनिसेटिव तीसरा, जो हमारा सबसे बड़ा इनिसेटिव और जिसके उपर हमारा बहुत focus है वह है plant maintenance लोगो ने बहुत सभी प्प्लांट लगाएं पूरे इंडिया ने इतने सभी प्लांट लेकिन क्या वो सभी नशुप ईतने लगाएं जिन्दा रहते हैं यह सवाल हमने अपने आप से पूछा हमरी पूरी टीम ने आप से पूछा हमारे टीम ने एक दूसरे से बात किया तो इसका जवाब आया सिर्फ 20 से 25 परसंट जो खुद सरवाई हो सकते हैं मलगों 100 प्लांट लगा है तो 20 से 25 प्लांट जिंदे रहते हैं बाकी देडर मतले मर जाते हैं यह क्यों कि उसकी केर करने वाला कोई नहीं है एक बार लगा दिया उसके बाद उसके पानी डालने वाला उसके खाथ डालने वाला सब Innサब गांट जीन करने के लिए सहाथ कोई नहीं था तो इस वाम यह जूरू किए असपास फ्लांट जो है बड़े किये हैं क्या बात है और हमने 57 यह जो फोटो जो है हमारे डैंस फॉरस्ट की है 57 ऐसे बड़े और छोटे डैंस फॉरस्ट जो है अभी तक हमने बनाए है यह अल ओबर इंडिया में हम लोग हमने सुरुवात भले ही एमदाबाद मुटे रहा से की दी लेकिन आज हम ल अलग अलग पॉकेट्स के अंदर है घंदिनगर में हैं गुड़ा के अंदर है सानंद के अंदर है सो अल्मोस्ट हमने इंडिया की बारा से ज्यादा सीटी को कवर किया है यह 57 डैंस फॉरस्ट में चलिए बहुत अच्छी बात है और आपने कुछ आप लिखा है कि हंडेड फॉरस्ट फाइव लेक्ट त्री यह का टारगेट है विजयें इतना कम्प्लिट करना यह किया है इसको में मिशन बोलते हैं इंडियन एट्मोस्पेर में उसको किस तरीके से ढाला जाए उसमें कुछ चेंजिस करके हमने खुद की एक हमारे खुद के एक्स्पिरियंस से उस प्रणाली को बनाया है और उसके अंतरकत हम सौ डैंस फॉरस का हमने मिसन लिया है दो हजार तेईस तक हम पूरा करना चाहते ह आने वाले तीन-चार महिने में हमारे पास जो भी रिमेनिंग हो पूरा हो जाए और यह प्लांट्स में सर आपने पांच लगने लिखा है यह कितने अभी हो चुकी यह वन फुर्टी टू फॉर्टीटू थाउजन प्लांट जो है वह हमने हम उनको मैंटेंग करने अभी त जमीन कहां से मिलती है नॉर्मली हमने देखा था जब हमने प्लांटे नंस की सुरुवात की तो रोड साइड मतलब रोड के आसपास प्लांट लगा देना 15-15 फूट पर प्लांट लगा देना एक ट्रडिस्टल स्टाइल थी जो सायद मैंने बच्च छोटा था तब मैंने बढ़ा हुआ तब मैंने भी यह देखी और बहुत सारे लोगों ने यही एक ट्रिस्टनल मैथड देखी थी दो तेन फूट गड़ा को दो प्लांट लगाओ और उसको पाने डालो या मत डालो बढ़ा हो जाएगा हमारा यह जो कैच बंसंट्रक्षन प्रनाली जो है वह हम लोग गफर्मेंट से सबसे पहले हम लैंड जो है अधे इसमें डूर लोग लैते हैं और उसके अपिस लेंड को हम लो देवलोप करके देंगे यहां पर एक डेंस फॉरेस्ट बना के तीन साल तक उसको मैंटीन करके जब यह डेंस फॉरेस्ट सेल्फ सस्टेनेबल हो जाएगा तब हम वो डेंस फॉरेस्ट को पापीस गवर्मेंट को उसको हैं अगर जरूत पड़ती है तो अच्छा सवाल है हमा दो से तीन परसंट स्रीफ मैंटेंग करने के जबत पड़ती है अच्छा वो सेल्फ मैंट सस्टेनेबल एक एकोसिस्टम बन जाती है वही पेड जो है अपने आसपास अब एक दूसरों को सपोर्ट करते हैं और सर्वाइवल रेश्यों भी बहुत अच्छा रहता है अदिके विश्य जो खर्ची याते पैसे की से ओगते हैं Bless equip हमने देखा है कि प्लान लगाने के बात जो मैंटेनेंस प्लान लगाने यह लेकिन सबसे इंपोर्टेंट वान करना तो हमने जो तीन साल का मैंटेनिंज की यह परॉसेस बनाई है उस परॉसेस का हम ने सट्रेंड आमउंट हमने डिसाइड किया कि इतना इमउंट जो है वह तीन साल तक एक पौध यह दो स्वाधियी होता है तो हम लोग और प्धें हम कॉर्पोरेट्स के पास जाते हैं CSR में उनसे रिक्वेस्ट करते हैं तो CSR के अंतरगत हमारे साथ L&T है ग्लैनमार्क है मिप सुभी सी है ओएंजी सी है ऐसी बड़ी-बड़ी डेड़सों से भी ज्यादा कंपनी जो है हमारे साथ चूड़ी है दूसरा फंड आता है हम अडॉप्शन कराते हैं हम लोगों को बोलते हैं कि आप हमारे प्लांट को अडॉप्ट कीजिए और अडॉप्शन के कुछ चार्जी से वह पे कीजिए आपके बदले में आपके पेड़ों को हम मैंटेन करेंगे आपके तो वह एक दूसरा तरीका है जिससे हम फंड जो है करते हैं और तीसरा तरीका है हमारे खुद की नरसरीस है वह नरसरी के अंदर से जो लोग प्लांट्स लेके जाते हैं तो वह त्यूंत से यह तीन तरीके से फंड हम रेस करते हैं अगर सब्सक्राप्शन के लिए अगर सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो किस तर साब की साथ में जूर सकते हैं और अमाउंट क्या हो सकता अगर बता पाए आप तो हमारी वेबसाइट पे करके एक www.catchfoundation.in website हमागा एड्रस है उसमें एक लिंक है वहां पर अगर आप क्लिक करते हैं तो हार्डली एक मिनिट के अंदर आप एक ट्री को एक हजार रुपे देखे और वो त्री को आप अपना बना सकते हैं तो आप जाहिए कैज फांडेशन की वेबसाइट पर और लिए तो आप इनके साथ में दूड सकते हैं इनके वेबसाइट है उसका लिंक में डिस्किप्सिंट में दिया हुआ है आप वहां से जाकर अड़ोड कर सकते हैं इसके अपने इस के साथ हमने टेक्नोलोजी को भी हमने जोड़ा है जैसा कि बताया हमारी संस्ता के अंदर ब वोलिंटरिस्ट उन्होंने हमको ट्रेक माई ट्री करके एक आइडिया दिया जिसमें आपका अडॉप्टेड हुआ ट्री आज कौन सी स्थिती में है वह आप अपना मोबाइल नमबर डालके या इमिल डालके चेक कर सकते हैं उसमें पानी कितनी बार गया खाद कितनी बार उस सब चीजे आप उसमें अपडेट ले सकते यानि अपडेट आपकी टीम करती है क्या बात है यह तो बहुत ही अच्छी चीजे अप नया चीज कर रहे हैं अच्छा वालिंटरिया किसी को बनना हो तो कैसे बन सकते हैं आपको जूड़ना है तो आप अगेन हमारी वेबसा आपर हैने और उस ग्रूप में जो भी एक्टिवीटी होती है डाला जाता है जिसके पास अवनिटी होती है हमारी अच्छे बात है कि आपने टेकनोलोजी के जिक्रे किया नियाओ वांगे जो जापानिश टेक्नोलोजी वो क्या होता है उसको उसके बारम चरवा मुझे भी प्लांट को जो हमने ट्रेडिशनली हमने प्लांट को लगाएं अभी तक इस अनुसार प्लांट जो है कम जगह पर ज्यादा प्लांट आते हैं हम जो कैच वन संट्रक्षन प्रणाली जो है वो मियावाकी जापनिस टेक्नोलोजी से प्रेवित हैं आप देखेंगे यह हमारा खुद का एक डेंस फोरेस्ट है जिसको हमने मियावाकी के अनुसार ही डवलप किया था यह पेड जो एक दूसरे के कितने करीब आपको दिख र क्योंकि यह एक दूसरे के पास है नजदिक हमने लगाया है वो प्लांट तो यह प्लांट के रूट्स जो है वो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं जैसे यह प्लांट है और इसकी प्लांट यह दोनों बहुत नजदिक लगाये हुए है इस प्लांट के रूट जो है उसके ब बनती है ग्रिल उसी तरीके से रूट्स की भी एक कैनोपी बनती है और ये कैनोपी के कारण प्लांट्स जो है वो इसका सर्वाइवल रेसियो जो है मियावा की जापनिस टेक्नोलोजी में ज़्यादा होता है दूसरा क्योंकि वो एक रेके नजदिक है तो सन्रेज के लिए इनके सन्रेज पाने के लिए इनके बीच में कॉंपेटिशन होती है तो ये जाप ये जो डैन्स फोरेस्ट है वो अभी सिर्फ चौथा साल चल रहा है ये चार साल अभी कंप्लीट होंगे ये 25 से 30 फूट 40 फूट की हाइट पर पहुँच गया है नॉर्मली अगर 25 से 40 फूट की हाइट को अगर अचीव करना है तो कम से कम 10 से 15 साल लगते हैं एक प्लांट को और वो 3 साल, 4 साल के अंदर इस टेकनोलोजी के अनुसार हम उस हाइट को वो इस प्लांट को जल्दी से ग्रो कर सकते हैं दूसरा 10 टेम्स हाइट कार्बन डाई ऑकसाइड जो है वो एटमोस्पेर से ये अब्सॉब करता है 10 टेम्स हाइट ऑकसिजन जो है वो एटमोस्पेर में देता है तो हम आप सबसे रिक्वेस्ट करते हैं आप अपने घर में अगर छोटा सा गार्डन है तो छोटी जगह पे भी आप मियावाकी की अनुसार कैच वन संद्रक्संट रणाली की अनुसार एक घना डैंस फॉरेस्ट बना सकते हैं सर आपसे एक और सवाल है अगर आपको हमारे इनिसिटीव को सपोर्ट करना है तो आप हमारे वेबसाइट पे डोनेशन करके एक लिंक है उस डोनेशन बटन को क्लिक करके आप अपना डोनेशन जो है वो दे सकते हैं बहुत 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 धन्यवाद सर आपसे बात करके बहुत अच्छा लागा और आपको कैस्ट फांड़नेशन की बारे में बताया कि मिया वाकी तो पहली बार में न सुना इनका वेबसाइट भी है और इनका जो ऑफिस है और या नर्सरी है उसका भी एड्रेस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो आप अंदावन में रते हो या कुछ भी आपको काम है तो डाइक के इनको कॉंटेक्ट कर सकते हैं Thank you Thank you